पत्ते गोवी का हेल्दी और पोष्टिक सब्जी सेहत के लिए बड़ा ही फाइदे मन्द है और इस सब्जी को बनाना बड़ा ही आसान है तो हेलो दोस्तों मैं हो मनीस आपका स्वागत करता हूँ M4 बिहार में तो आज हम बनाने वाले हैं पत्ते गोवी का पोश्टिक और हेल्दी सबजी तो मैंने लगबग आदा केजी पत्ता गोवी लिया है जिसमें मटर, सिमला मीर्च और थोड़ा सा गाजर भी मिक्स किया है ताकि इसका स्वाद और बढ़ जाए तो मैंने काटने वाला समागरी को अच्छे से कटिंग कर लिया है और मटर और पत्ते गोवी को अच्छे से पाने में वास कर लिया है अब सबी चीजें रेड़ी है तीन से चार लहसून, दो हरी मीर्च, सिमला मीर्च, गाजर, प्याज और थोड़ा सा मटर तो अब चूले पर कड़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है अब इसमें एक चमच खाने लाला तेल डाल कर तेल गर्म होने के बाद इसमें थोड़ा सा जिरा डाला है फिर लहसून, मीर्च और प्याज को भी डाल कर ब्राउन होने तक फ्राई किया है प्याज फ्राइक करने के बाद अब इसमें सबसे पहले कटा हुआ सिम्ला मीर्च गाजर और मटर को दो मिनट के लिए फ्राइक किया है दो मिनट के बाद अब इसमें कटा हुआ पत्तों को भी डाल कर फिर से दो मिनट के लिए इसे पका लेना है तो मैंने इसे कवर करके दो मिनट के लिए फिर से पकाया है और जब पत्ता गोबी अच्छे से पक जाए दो मिनट तो फिर इसमें आदा चमच हल्दी पॉडर, एक चमच धन्य पॉडर, एक चमच मिर्ची पॉडर और आदा चमच सब्जी मसाला डाल कर 3-4 मिनट तक पका लिजिए पकाने के बाद और इसमें आप नमक एड़ कर दीजिए आपका पत्ता गोबी का सब्जी तयार हो जाएगा इसी तरीके से अगर आप पत्ता गोबी का सब्जी बनाएंगे तो आपको खाने में बहुत ही स्वादिश लगने वाला है और आप ये रेसिपी एक बार ट्राय जरूर करिए और आपको ये रेसिपी अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे और आपने अवे तक इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे साथ बने रहने के लिए आप इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो में बने रहने के लिए तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए आपका धन्यवाद